हाई एब्रिवान विल्कम टू मैं चैनल गैस आज मैं आप लोगों के साथ तेखुक फैन फिक्शन होए ने फेमास सिंगर वान नाइट इस्टन विट अन्नोन बॉइ एन मेंक इम प्रेगनेन के लास्ट पर एक्स्प्लेइन करने वाली हूँ जंगुक फिर भी शान्त नहीं हुआ जंगुक ते को पुश कर काउच पर गिरा कर कहता है गेट रेडी फॉर पानिशमेंड भी मैं तुम्हें उस लीटेल मोची के साथ चिपकत हुए देखकर माफ नहीं कर सकता इतनी आसानी से तो बिलकुल भी माफ नहीं करूंगा त्यंक प्लीडिंग टोन में बेबी सा शकल बना कर कहता है बन I am sorry प्रॉमिस में आज के बाद फिर से कभी चिम के साथ close तो क्या उसके पास खरे होकर भी पीक नहीं किचपाऊंगा जंगुक ते की बातों को इग्नोर कर अंदर चला जाता है और कुछ मिंटों के बाद एक स्टीक क साथ बापस आता है ते कहता है बेबी तुम इसके साथ क्या कर रहे हो इसे टेबिल पर रख दो जंगुक कहता है ते ते उल्टा लेट जाओ ते कहता है क्या तुम इससे मेरी बट पर हीट करने के बारे में तो नहीं सोच रहे हो ना जंगुक इस मार्ग करता है जंगुक के साथ ते के बट पर हीट करके कहता है मैं क्यों पच्टाओंगा तेयंग उसके हाथ से स्टीक छीन कर फ्लोर पर फेक देता है और थोड़ा नौटी वे में कहता है अभी तुम क्या करनी की कोशिश कर रहे हो हां रात को तुम ही एक्साइट फील करते हो और तुम्हें शांत करन तुम्हारे आस पास में किसी और को बरदाश नहीं कर सकता तेयंग उसे खीच कर अपने लेप पर बिठा कर दोनों हाथ उसके कमर पर रख सेफली उसे अपने बाहों में होल्ड कर अपने लिप्स कुकी के गर्दन पर रख कर उसे कीस करने लगता है कुकी तेय को अपने बेहिंग त की बेहां मिल्क तेयंग शुक्त के साथ उसे घूड़ने लगता है तेय कहता है बैभी के तुम्हें आभी बेंडना मिल्क बिल्क पिना है mesa कि कहता है हा अभी चाहिए तेई कहता है मैं तुमें लाकर दूंगा पहले हम कुकी मूफ लाकर बैठ जाता है तेई देखता है कुकी के आख आसु से भर गया है वो किसी भी वाक्त रो सकता है तेउंड अपने लौवर पार्ट के तरफ देखकर गुस्दे में दात पीसते हुए कहता है बेबी के तुम थोड़े टाइम के लिए मिल्क के बारे में सोचना बंद नहीं कर सकते जोंको ग्रोहते हुए टेबिल के उपर से सामान कमरे की चारो और फेकते हुए कहता है तुम मुझसे प्यार नहीं करते हो तेई तेई मैं घर जाना चाता हूँ तेई अपना राइट हैंड दातों के बीच में रखकर उसे काटने लगता है जोंको क्रोहना बंद कर तेई को बीग डोई आईस से घूरते हुए कहता है तेई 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 तुम अपने हैंड पर काट क्यों रहे हो क्या तुम किसी चीज से खुद को कांट्रोल करनी के लिए ऐसा तो नहीं कर रहे हो ना क्या तुम्में मुझ पर गुसा आ रहा है अभी तेई कहता है मैं अपने होर्मोंडS को कांट्रोल करनी की कोशिश कर रहा हूं जो तुम्हारे बज़े से एक्साइट हो गया है जोंकुग गिगल करने लगता है ते एंग्री आइस से उसे घूरते हुए कहता है इस इस नोट फानी कुकी ए कहकर ते कार की चाबी लेकर बैनाना मिल्क लाने पास की किसी स्टोर पर चला जाता है ते एंग्री जब बैनाना मिल्क लेकर बापस आया तो वो देखता है जोंकुग को जो कीचिन में कुछ पका रहा था ते उसे कीचिन में देखकर गुसा हो जाता है ते ही कहता है कुग ए तुम क्या कर रहे हो जोंकुग कहता है बेबी मैं तुम्हारे लिए रामियन बना रहा हूँ ते कहता है इसे छोड़ो और यहां आकर मिल्क पियो जोंकुग कहता है इसे फ्रीज में रख दो अभी मेरा मन नहीं है ते यह कहता है क्या लेकिन थोरी देर पहले तो तुमने इसके लिए मुझे पागल कर दिया था जोंकुग कहता है हाँ लेकिन आभी मन नहीं कर रहा आभी मैं चिकेन पॉपकॉर्ण खाना चाता हूँ ते सर पकार कर सोबे पर बैठ जाता है जोंकुग इसमाइल करके कहता है डोंट वरी इसके लिए तुम्हें बाहर नहीं जाना परेगा मैंने अल्रेडी हम दोनों के लिए पॉपकॉर्ण बना लिया है ते एक रोमांटिक मुबी सिलेक्ट करता है ते काउच पर बैठा था कुकी ते यांग के लेब पर सर रखकर पॉपकॉर्ण खाते हुए मुबी इंजोय कर रहा था मुबी के बीच में कुक सो जाता है ते टीवी बंद कर कुकी को अपने बाहों में उठा कर बेडरूम लेकर आता है ते उसे बेट पर लेटा कर बलंकेट से उसे फुली काबर कर देता है उसके बाद ते जुक कर उसके माथे पर किस करता है फिर बेली पर किस कर सौफ्टली बेली को सहलाने के बाद ते कमरे से बाहर आ जाता है ते स्टाडी रूम में बैट कर कुछ जरूरी मेल चेक कर उसका जवाब दे रहा था और अपने हियोंक्स को खुद की राइटिंग क्यों ही नीव सौंग की मेलोडी लीरिक्स भेच कर गुरूप चैट में सबको सौंग और लीरिक्स कैसा लगा इस बारे में पुछता है सबको सौंग और मेलोडी बहुत जादा पसंद है लेकिन सब जानता है कॉमपनी उसे एस सौंग रिलीस करने नहीं देखा क्योंकि एस सौंग दो गे कपल की लव लाइफ और रोमांटिंग थीम के उपर बेस है ना जाने ते कितने बार इस तरह के सौंग लेकर इसे डिलिट भी कर दिया है क्योंकि वो इसे कभी अपने फैंस तक पहुचा नहीं पाएगा इसलिए ते घरी के तरब देखता है तो दो घंटा हो चुका था ते जल्दी से स्टारी रूम से निकल कर बेडरूम आ जाता है ते हमेशा कुकी का एक बेबी की तरह खयाल रखता है उसके लिए ते अबर पोटेक्टिव है ते ओल्वेश जांकुक के मूट स्विंग जेन्टिली हैंडल करता है क्योंकि पता नहीं कब उसे कौन सी बात कर बुरा लग जाए और वो रोना चालो कर दे जांकुक अचानक निन से उठकर क्राई करने लगता है ते यंग उसके पांस आकर बेट पर बैट कर सौफ्ट टोन में पुछता है बेबी कै तुमने कोई बुरा सपना देखा जांकु कहता है ते यंग इमाइ लुकिंग फैट आई नो मैं अगली लग रहा हूँ ते यंग स्मार्टली उसे हैंडल करता है ते कहता है नो बेबी तुम इस बीग टामी के साथ और भी जादा प्रीटी और एडरेबल लग रहे हो जोंकु कहता है नो आई नो तुम मुझसे अभी जूट बोल रहे हो ते हम एक नॉर्मल कपल की तरह नहीं रह सकते मैं तुम्हारे साथ बाहर फ्रीली घुमना चाता हूँ तुम्हारे साथ मिलकर बेबी और हम दोनों के लिए शौपिंग करना चाता हूँ तुम्हारे फैंस कैसे रियक्ट करेगा एग बात हमेशा मुझे नींद में भी हौन करता है ते यंग कहता है कुकी मैं सब को छोड़ सकता हूँ लेकिन तुम्हें नहीं ए बात याद रखना अगर कभी दोनों में से किसी एक को चुनने का समाय आया तो मैं हमेशत तुम्हें चुनूंगा जोंकुक अब फिर से रोने लगता है ते ही कहता है अब क्यों रो रहे हो तुम जोंकुक कहता है क्योंकि मैं इस वक्त इमोशनल फिल कर रहा हूँ ते अलमीरा से जोंकुक और अपने लिए जैकेट निकल लेता है ते उसे जैकेट पहना देता है और खुद भी पहन लेता है जोंकुक कहता है तुम मुझे जैकेट क्यों पहना रहे हो ते ही कहता है क्योंकि हम long drive के लिए बाहर जा रहे हैं जांकुक ए सुनकर खुश हो जाता है ते अपने baby husband को लेकर long drive के लिए निकल जाता है लंबे समय तक दोनों बाहर घुम कर मास्ती करता है जांकुक pregnant होने के कारण ठाक चुका था तो ते उसे अपने बाहों में उठा कर च कर रहा था कुकी आप nine month pregnant था आचानक बीच रास्ते में कुक पेन के वज़े से जोड से चिलाया और बेली पकर कर रोने लगा ते उसे इस हालात में देखकर डर जाता है ते कुकी के बैक पर सहलाने लगता है उसे calm down करने की कोशिश करता है ते कार रोक कर तुरंत डॉक्ट बेबी आने वाला है उसे जल्दी से hospital लेकर आना होगा मैं medical room तयार करने के लिए कह देता हूँ जंकुक बेन को बरदाश नहीं कर पा रहा था वो तियांग का हाथ पकर कर हे भी breathe करते होए रो रहा था तियांग कहता है love don't cry relax and take a deep breathe जंकुक hospital के bed पर लेट कर डॉक्टर के कह परन वो बार बार गिबाब कर रहा था ते whole time medical room में जंकुक के साथ रुखने का फैसेला करता है ते उसका हाथ अपने large hand में hold कर उसका हिम्मत बराने की कोशिश कर रहा था पर अपने जान को इस तरह से तरबते हुए देख कर ते भी रोने लगता है कुछ time बात जंकुक जो baby boy baby is fine तियंग कहता है और cookie doctor कहता है don't worry वो भी ठीक है विकने इसके कारण बेहोश हो गया है आदे घंटे में होश आ जाएगा दो घंटे के बाद जंकुक को clean कर word में shift करता है उसे अब होश आ गया था जंकुक आखे खोल कर ते को देखता है जो अपने बेबी को अपने बा देखकर word होकर पूछता है love क्या तुम ठीक हो जोंकुक पेन के वज़े से धीमी आवाज में कहता है हां बस इस हिस्से में बहुत जादा दर्द हो रहा है तेयंग कहता है I know baby एक कुछ एक या फिर दो माहिने में ठीक हो जाएगा जोंकुक कहता है तेई मैं हमारे बेबी को देखना चाहता हूँ क्या वो बॉइ है या फिर गर्ल ते उसे बैटने में हेल्प करता है तेई बेबी उसे देखकर कहता है इट्स बेबी बॉइ बन आर यू हैपी जांक कहता है तेई लुक लुक ही सो क्यूट एन एड़रेबल उसे देखकर मैं अपना दर्द भूल गया वो तुम्हारी तरह देखता है देखो उसके नोस पर भी मूल है तेई कुकी को किस करके कहता है थैंक यू बेबी मुझे ये खुशी देने के लिए कुकी कहता है I love you too तेई तेई अब कुछ माहिनों के बाद तेई को आखिर कार कुकी के करीब रहने का मौका मिलता है बेब मिल्टर और मुसेज किम बेबी को अपने साथ की मेंचन लेकर गया था तेई कुक अपने ग्रान पेरेंट्स के साथ बहुत थी अच्छे से रहता है मुसेज किम उसे अच्छी तरह से हैंडल कर लेती है कुकी ढीनार टेबिल क्लीन कर एपरोन उता रहा था ताभी तेई उस और अपने लेक्स के मदद से डूर क्लोस कर कुकी को बेट के पास लाकर उसे बेट पर बिठाकर उसके करीब आने लगता है। जौंगुक तेही के आँखों में अपने लिए प्यार और डिजायर देखकर शर्म से लाल हो जाता है। ते उसके लिपसे लिपस जोर कर उसे किस करते हुए, टंग उसके माउट के इंसाइट स्लाइट कर उसे रफली किस कर रहा था, दुनों इस वक्त होट फिल कर रहा था, ते एक किस करते हुए कुकी को अंड्रेस करने लगता है, एक ही पल में कुकी ते यांग के नीचे था और तेई उसके उपर ते हार्शली खुद को उसमें शामिल कर इस पीट के साथ बॉड़ी को मुफ कर कराने लगता है कुकी इसे बहुत ज़ादा इंजोई कर रहा था तेई कुकी के रिलाक्स बॉड़ी महसूस कर और भी ज़ादा एकसाइट हो रहा था तेई समार्प कर लिपस बाइट करता है कुकी आसु भारी आँखों से देखो देखते हुए कहता है तेई तेई अपनी स्पीट को थोड़ा सुलो डाउन करो बहुत दिनों के बाद हम एस सब कुछ कर रहे हैं तो मुझे इस वक्त बहुत ज़ादा डर्द हो रहा है तेई कुद को पुरी तरह ज़ सब्बीद कर ठेह को उपपा कहकर बुला रहा था तेई को लेटा देता और खुद भी उसके उपर आकर लेट जाता है ऑभी तेई अपने लंभर को जेखए के अंदर से नहीं निकाला था जौनुत तेई शльहाव चयांक के हार्स और उसके बैक पर हाथ फिरा छहां ते जौंकुक के गर्दान पर face height कर उसे smell करके कहता है I love you my baby bun जौंकुक कहता है I love you too my hubby दोनों पासीनों से पूरी तरह से काबर हो चुका था दोनों ही काफी ज़्यादा ठक चुका था ते इस खुद को अलग कर कुकी को गोद में उठा कर बातरूम आ जाता है दोनों साथ में warm बात खतम करके जैसे ही bedroom के अंदर आ गया कुकी बेट पर लेटने से पहले night stand के पास से mobile लेकर time देखकर कहता है तेई I miss तेई कुक क्या मैं एक बार अम्मा को call कर पूछ लो के वो ठीक है या नहीं तेई कहता है love अभी बहुत रात हो चुका है अम्मा अपस हो चुका होगा don't worry तेई कुक ठीक ही होगा अगर वो परशान होते तो अम्मा हमें call करते जांकु कहता है फिर भी मेरा मन है मैं एक बर उसे देखना चाहता हूँ तेई कहता है ओके तुम call कर लो जांकु खुश होकर मीसेस किम को call करता है पहली बार मीसेस किम call नहीं उठाया तो जांकु दुबारा call करता है दूसरी बार call मिस्टर किम ने उठा लिया मिस्टर किम कहता है hello जांकु कहता है sorry अपा इतने रात को मैं call करके disturb कर रही हूँ मिस्टर किम कहता है, इट्स ओके, क्या हुआ, सब ठीक है, जांकु कहता है, हाँ, यहाँ सब कुछ ठीक है, अपपा, मैं आपको वीडियो कॉल करूँ, आप एक बर, बस तेई कुक को दिखा देना, मैं उसे बहुत जादा मिस्ट कर रहा हूँ, मिस्टर किम ओके कहे कर, जांकु को वीडियो कॉल करता है, तेई कुक मिसेस केम के साथ, चैन से सोया हुआ है, तेई कहता है, अपपा, तेई कुक रोया तो नहीं न, उसने आपको परेशान तो नहीं किया न, मिस्टर किम कहता है, नहीं, वो यहां बहुत खुश है तुम दोनों परेशान होना बंद करके फ्री टाइम को इंजोई करो ते और कुकी दोनों ही बलाश करने लगता है कॉल कट करने के बाद ते कुकी को खीशते हुए अपने लैब पर बिठा कर उसे किस करने लगता है तब ही कुक उसके लिप्स पर फिंगर रख कर कहता है तेही तेही एक क्या कर रहे हो तुम तेही कहता है तुमने सुना नहीं अपने क्या कहा मैं फ्री टाइम इंजोई कर रहा हूँ सुभा सुभा जंगुक चिला कर पुरा घर सर पर उठा लिया था कुकी के आवास्ते तेही निन से उठ जाता है तेही जल्दी से लिविंग रूम में आकर देखता है कुकी तेही कुक को डाट लगा रहा था उसे एक पैरों में खरा कर फिर डाट रहा था तेहीं भागते ह कोई नीचे आकर कहता है बेबी वाई आर यू शाउटिंग दीस माच कुकी कहता है तुम बीच में मात बोलो और तेकुक तुम सच सच बताओ तुमी ने पियाना मेरा बैनाना मिल्क काल रात मैंने सोने से पहले फ्रीज में रखा था तेकुक रोते हुए लिपस पाउट करके कहता है अपा मैं जूट नहीं बोल रहा हूँ मैंने नहीं पिया तेंग धिमी आवाज में कहता है लब उसने नहीं पिया कल रत मुझे पियास लग रहा था मैं पानी समझ कर पी लिया यह सुनकर जोंकुक गुस्से में तेकुक खा जाने वाला लुक से देखने लगता है त त्यांक पीछे पीछे उसे पानिश करने के लिए भाग रहा था हाँ जोंगुक सेकेंट टेम प्रेगनेंट है वो भी इस बर ट्विन्ज बेबी से प्रेगनेंट है इस बर प्रेगनेंट सी के कारण जोंगुक के मूट सुइंग और भी ज्यादा खातरनाख हो गया था मेट और तेईकुक दुनों को इस तरह से बच्चों की तरह भाग कर और एक दूसरे से फाइट करते हुए देखकर स्माइल कर रहा था और इसी के साथ ये फैन फिक्शन भी दी एंड हो जाती है स्टोडी कैसे लगी कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताना थैंक यू गाइस थैंक यू फॉर वाचिंग गूड नाइट बाबाए